सेप हली खान ने दो शादियां की पहली पत्नी अमरिता सिंग सेप से 12 साल बड़ी थी सेप और अमरिता की लव मैरेज हुई थी दोनों का परिवार इस शादी के खिलाफ था फिर भी दोनों ने एक दूसरे का साथ नहीं छोड़ा दोनों के एक बेटी और एक बेटा भी हुआ जब सेप और अमरिता की शादी हुई थी तो वहां करीना भी मेहमान बनकर पहुची थी करीना ने सेप को शादी की बधाई देते हुए कहा था मुबारक हो सेप अंकल तब सेप ने रिपलाई करते हुए कहा था थैंक यू बेटा, खेर अब करीना सैप की पतनी है, लेकिन अमरिता और सैप का रिष्टा काफी करवा हट के बाद खत्म हुआ था, साल 2004 में पैसों और सैप के एक्स्ट्रा मेरिटल अफेर को लेकर हुए जगडे की वज़े से दोनों का तलाख हो गया था, कुछ समय पहले सै सैप का एक इंटर्व्यू सामने आया था, इस इंटर्व्यू में उन्होंने अपने और अमरिता के रिष्टे के बारे में खुल कर बात की थी, साथ ही अपनी बेबसी का खुल कर इजहार किया था, यह इंटर्व्यू साल 2005 का है, इससे एक साल पहले सैप और अमरिता का तला इंटर्व्यू में सेफ कहते नजराये तलाक के बाद से मैं अपने बच्चों से नहीं मिला हूँ, बार बार मुझे मेरी वकात याद दिलाई जाती है, बुरा व्यार ताने और गालिया, ये सब मैंने बरदाश्ट किया है, तलाक के बाद मैं अच्छा महसूस कर रहा हूँ, तलाक के बाद अमरिता ने एलिमनी ना देने का आरोप लगाया था, इस पर सेफ ने कहा था मुझे अमरिता को 5 करोड रुपे देने थे, इसमें सेध दो 5 करोड मैं दे चुका हूँ, इसके अलावा मैं 1 लाक रुपे प्रती महीने की राशी अलग सेध दे रहा हूँ, तब इवाइभा की रिस्पेक करता हूँ, मेरे वललेट में बेटे इब्राहिम की फोटो है, जब मैं उसकी तस्वीर देखता हूँ तो मुझे रोना आ जाता है, मुझे मेरे बच्चों से मिलने की इजाजत नहीं है, क्योंकि मेरी जिंदगी में कोई नई महिला थी जो बच्चों को उनकी मा के खिलाव भड़का सकती थी, सेफ हागे बताते हैं, आज मेरे बच्चे अमरिता के पेरेंट्स और नौकरों के साथ रह रहे हैं, जबकि अमरिता टीवी सीरियल में काम कर रही है, उसे ये सब करने की क्या ज़रूरत है, मैं अपनी फैमिली को सपोर्ट करने की ह पैसियत रखता हूँ, मैं मरते दम तक उनकी मदद करूँगा, मैंने स्टेज शोज, एड्स और फिल्मों से जो कमाई की है वे हिप बच्चों के लिए ही तो की है, हमारा बंगला अमरिता और बच्चों के लिए है, बता दे कि अब सैप करीना के साथ अपनी मेरेड जवाय कर रहे हैं, हाल ही में दोनों अपने बेटे तैमूर के साथ स्विजर लेंड घूमने गए थे, अक्सर सोशल मीडिया पर तैमूर की फोटो वायरल होती रहती है